एक अंतराजी ग्रो है जिससे 45 किलो 400 ग्राम गांजा जो है वो जप्त किया गया है पुलिस के द्वारा इसमें असल में सूचना मिली थी कि ये जो है उडीसा से इस प्रकार की कोई कंसाइंडमेंट चली है जिसमें कोई नार्कोटिक्स ड्रग होने की संभावना है और का नंबर भी किसी ने बताया था मुख्बिर ने और उस सूचना पर क्राइम ब्रांच को सक्री किया गया और उनके द्वारा इसकी तद्रीकी की गई और एडीशनल एस्पी क्राइम के नेतरत में जो है टीम बनाई गई जिसमें सी एस्पी और स्थानी बरेला का जो प्राइमें से जो है वो चार लोग मिले हैं वो चार लोगों से ये गांजा जो है वो जप्त किया गया है आश्र की बात यह है कि ये चारों दमों के रहने वाले हैं इनका सरगना जो है वो राकेश जेन पिता हुकम्चंद जेन है नाटा दमों का रहने वाला है इसके हुआ तर्फ ले जाने वाले थे उसी बीच में बरेला ठाना शेत्र में इसको रोक कर और चेक किया जाने पर यह मिला है और इस पर कारवाई को इन्जिन बडा कर जो बोले डिस्टर बान पर रखू naning रृत है कई तीन-चार पोटलियां वहां भी बाद रखा है और इसमें जो स्टेपनी होती है उस स्टेपनी के नीचे भी इन्होंने जो है वो उसको बादा हुआ था मतलब सामा ने देखने पर ऐसा नहीं लगता था कि इसमें कुछ है लेकिन जब वहन तलाशी दी तब यह मिला है सामा और इनके ऊपर जो है वो नार्गोटिक्स और साइकोट्रपिक एक्ट में कारवाई की गई है और अभी इनका रिमांड लिया जा रहा है जिससे और भी पाली जिला है उडिसा का उस तरफ से लाना इनका ग्यात हुआ है अब इसमें इंग्वेस्टिकेशन में क्लियर होगा कि इसमें और कौन-कौन लोग शामिल है और आगे के लोग कहा है